ICC cricket world cup 2023 Australia ने छठी बार अपने नाम कर लिया है। यह खिताब अब उनका हो चुका है। हालांकि india वालों को और इंडियन फैंस को काफी निराशा हाथ लगी है। फाइनल मुकाबले में australia ने भारतीय टीम को 6 विकेट से हरा दिया है। वर्ल्ड कप का खिताब जीतने के बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम पर पैसे की बरसात हुई है। विनिंग टीम australia को प्राइज मनी के तौर पर क्या मिला है और रनर अप टीम यानी india को क्या मिला है और बाकी टीमों को कितने कितने पैसे मिले हैं, ये सब आपको इस वीडियो में बताते हैं। australia ने आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीत लिया है। 19 नवंबर यानी आज अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए फाइनल मुकाबले में australia ने भारत को 6 विकेट से हरा दिया है। इस मुकाबले में भारत ने australia को जीत के लिए 241 रनों का टारगेट दिया था, जिसे पैट कमिंस की टीम ने 43 ओवर्स में हासिल कर लिया। australia टीम छठी बार 50 ओवर्स के क्रिकेट मैच में चैंपियन बनी है। क्रिकेट वर्ल्ड कप का खिताब जीतने के बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम पर पैसे की बरसात हुई है। विनिंग टीम australia को प्राइज मनी के तौर पर 40 लाख डॉलर, लगभग 33 करोड़ 33 लाख रुपए मिले हैं। वहीं रनर अप टीम यानी भारत को भी अच्छी खासी इनामी राशि मिली है। भारत को रनर्स अप के तौर पर 20 लाख डॉलर, लगभग 16 करोड़ 60 लाख रुपए मिले हैं। इसके अलावा भी इन दोनों ही टीमों को लीग स्टेज में मुकाबले खेलने के लिए भी रकम मिली है। आईसीसी ने क्रिकेट वर्ल्ड कप की शुरुआत से पहले ही इनामी राशि का ऐलान कर दिया था। वर्ल्ड कप के लिए कुल 10 मिलियन डॉलर, लगभग 83 करोड़ रुपए की प्राइज मनी तय हुई थी, जिसे सभी 10 टीमों में अलग अलग तरह से बांटी जानी थी। इसके मुताबिक क्रिकेट वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम को 4 मिलियन डॉलर, उप विजेता टीम को 2 मिलियन डॉलर मिलने थे। वहीं सेमीफाइनल में हारने वाली दो टीमों को 8-8 लाख डॉलर दिए जाने का प्रावधान था, जबकि ग्रुप स्टेज में हर एक जीत के लिए 33 लाख रुपए की प्राइज मनी तय की गई थी। तो चलिए एक स्लाइड में जान लीजिए क्रिकेट वर्ल्ड कप की प्राइज मनी। वर्ल्ड कप विजेता यानी विनिंग टीम करीब 33 करोड़ रुपए, वर्ल्ड कप उप विजेता यानी रनर अप करीब 16 करोड़ रुपए, सेमीफाइनल 6 करोड़ 6 लाख रुपए यानी कि South Africa New Zealand. Group stage में हर एक टीम की जीत पर 33 लाख रुपए। वहीं आपको बता दें टीम india को फाइनल तक पहुंचने के चलते 20 लाख डॉलर तो मिले ही, साथ ही लीग स्टेज में भी टीम india ने सभी 10 मैचों में जीत हासिल की थी, जिसके चलते उसे 4 लाख डॉलर लगभग 3 करोड़ 33 लाख रुपए की प्राइज मनी मिली। यानी कि भारत को इस वर्ल्ड कप में कुल मिलाकर 24 लाख डॉलर लगभग 20 करोड़ रुपए की इनामी राशि मिली है। वहीं इसके बाद अगला ICC one day world cup का आयोजन साल 2027 में होना है। रिपोर्ट्स की माने तो वर्ल्ड कप 2027 के मुकाबले साउथ अफ्रीका की सरजमी पर खेले जाएंगे, यानी अगले वनडे वर्ल्ड कप में तकरीबन 4 साल का वक्त है। बहरहाल वर्ल्ड कप 2023 के कई दिग्गजों का आखिरी वनडे वर्ल्ड कप साबित होने वाला है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप क्या कहना चाहेंगे india के परफॉर्मेंस के बारे में इस वर्ल्ड कप में, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही ये भी बताएं कि इस हार का जिम्मेदार कौन है। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।